नमस्ते भाई, और डेली की तरह आज भी इस Maths Concept King YouTube channel पर आप एक और कंसेप्ट सीखने वाले हो, और आज का कंसेप्ट है MENSURATION-3D का। देखिए मेंसुरेशन में मेनली चार वैरायटी के सवाल बनते हैं। एक डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड, फॉर्मूला लगाओ, कैलकुलेशन करो, उत्तर लाओ। दूसरा होता है मेरे दोस्तों एक फिगर को पिघला के दूसरी फिगर में कन्वर्ट कर दिया। तीसरा होता है Cutting करने वाले सवाल, काट दिया मेरे दोस्तों। और चौथा एक फिगर के अंदर दूसरी फिगर डाल दी है ना, क्यूब में कोन डाल दिया, कोन में क्यूब डाल दिया, इस तरीके से मेरे दोस्त। तो सबसे ज्यादा बच्चों को डर लगता है Cutting वाले सवालों से। और आज की क्लास में जो सिलेंडर होता है जिससे आपने खूब मार खाई है, बेलन, उसकी Cutting पे जितनी भी वैरायटी बन सकती है मैं वो इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है भाई। तो आपको एंड तक देखना है, दो ही इस पे वैरायटी बनती है, 15-20 मिनट में आप सीख जाओ और कभी आपको दिक्कत नहीं आएगी। उससे पहले हमने हमारा एक यूट्यूब चैनल है बच्चों टॉपर गाइडेंस के नाम से, टॉपर गाइडेंस। डेली इस पे वीडियो जो है हम अपलोड कर रहे हैं टॉपर्स के इंटरव्यू। जैसे भाई एक भाई है, इसने इस भाई ने 7 साल तक लगातार तैयारी करी CGL की और फाइनली वो गैजेटेड ऑफिसर बना है डबल। बहुत अच्छी स्ट्रगलिंग स्टोरी है, आपको काफी मोटिवेशन भी मिलेगा इनको सुन के। तो इस चैनल पर डिस्क्रिप्शन में लिंक भी पड़ा हुआ है, आप यहाँ पे जाइएगा मेरे दोस्तों। और सीपीओ के बहुत सारे टॉपर्स हैं, एसएससी के, आपको उनकी कहानी, उनकी स्ट्रेटजी यहाँ पे सुनने को मिलेगी। छोटी वीडियोस हैं, बहुत लंबा कन्वर्सेशन हम नहीं रखते हैं क्योंकि आप देख नहीं पाओगे और आपके पास इतना समय भी नहीं है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलेगा, सब बच्चे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपका कुछ खाली समय में कुछ यूट्यूब पे देखना की मन है तो आप ऐसी वीडियो देखो, आपका एंटरटेनमेंट भी होगा, मूड भी फ्रेश होगा और आप कुछ सीख कर भी जाओगे यहां से, ठीक है भाई। चलेगा, शुरू करते हैं मेरे प्यारे भाई सिलेंडर की Cutting वाले सवाल। सबसे पहले तो समझते हैं कि सिलेंडर बेलन होता क्या। आपको सिलेंडर दिखाई दे रहा है, जैसे मेरी ये पानी की बोतल है, ठीक है ना, स्टील की बोतल है, ओके। तो ये एक सिलेंडर है एक तरीके का, समझ में आया। तो सिलेंडर ऊपर से नीचे तक एक जैसा होता है, सिलेंडर का बेस भी सर्कल और ऊपर का टॉप भी सर्कल, ठीक है भाई। सिलेंडर का आधार और टॉप दोनों सर्कल होते हैं। सर्कल की जो रेडियस है स्मॉल are है। बच्चों ये सिलेंडर के दोनों बेस सर्कल हैं, वृत्त, दोनों सर्कल के सेंटर हैं। मैंने दोनों सर्कल के सेंटर को मिला दिया, तो सर्कल के सेंटर को मिलाने वाली जो लाइन कहलाती है सिलेंडर की एक्सिस या फिर अक्ष। सिलेंडर के दोनों सर्कुलर बेसिस, दोनों वृत्ताकार आधारों के बीच की जो दूरी है वो सिलेंडर की हाइट कहलाती है, है ना। ऊपर वाले सर्कल और नीचे वाले सर्कल के सेंटर के बीच की जो दूरी है ये हाइट कहलाती है सिलेंडर की। तो बच्चों सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया क्या होता है? सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया होता है मेरे प्यारे भाई ये जो एरिया है, ये जो एरिया आप टच कर सकते हो, यानी कि ना तो आपको टॉप का एरिया लेना है ना बॉटम का, वो कहला जाएगा सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया, जो कि होता है टू पाई आर एच। जैसे भाई ये पानी की बोतल है, इसका ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा जिसपे हम हाथ फेर रहे हैं, ये वाला जो हिस्सा है, ये सिलेंडर का curve surface area two pi R H, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। फिर टोटल सरफेस एरिया क्या होता है? संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, नाम में ही है संपूर्ण। किसी भी फिगर में जितने भी सरफेस होते हैं उन सभी के एरिया को ऐड कर लीजिए, तो जो बनेगा वो होता है उस फिगर का टोटल सरफेस एरिया। यानी कि अगर मुझे सिलेंडर का टोटल सरफेस एरिया निकालना है तो सिलेंडर के curve surface area two pi R H में ऊपर और नीचे के जो सर्कल हैं इन दोनों के एरिया को ऐड करना पड़ेगा। भाई सर्कल का एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. दो सर्कल का एरिया, इसलिए मैंने दो से गुणा करी टू पाई आर स्क्वायर. यहां से टू पाई आर कॉमन आ जाएगा, ब्रैकेट में बचेगा एच प्लस आर. तो सिलेंडर का जो टोटल सरफेस एरिया होता है वो है two pi R H plus R. ये बात तो आप जानते होंगे। नाउ ध्यान से सुनेगा मेरे प्यारे भाई, ध्यान से। जब भी हम कट करते हैं, कट भाई जैसे ये समझो कि पनीर का टुकड़ा है सिलेंडर की शेप में, मैंने ऐसे कट कर दिया, तो कट करने से हमेशा नए सरफेस पैदा होते हैं जिनको आप छू सकते हो। अगर मैं सपोज सिलेंडर को ऐसे कट करता हूं आधार के समांतर, तो नए सरफेस और क्रिएट हो जाएंगे छूने के लिए, तो हमेशा सरफेस एरिया बढ़ता है। आप किसी भी फिगर को कट करोगे, अगर बीच में से कहीं से भी कट करोगे, तो हमेशा छूने के लिए नए सरफेस क्रिएट होंगे, नई सतह पैदा होंगी, वहां से सरफेस एरिया बढ़ेगा। तो सिलेंडर की Cutting बेसिकली दो तरीके से की जाती है। एक तो सिलेंडर को कट किया जा सकता है, जैसे हमारा सिलेंडर है, सिलेंडर को मैं कट करता हूं आधार के समांतर। ये सिलेंडर दिख रहा है, हम तलवार लाए ऐसे तलवार, और खच ऐसे कर दिया हमने आधार के समांतर कट, ऐसे, क्लियर। दूसरा कट किया जाता है सिलेंडर की एक्सिस के अलोंग, सिलेंडर की जो अक्ष है उसके अलोंग। भाई ये सिलेंडर की एक्सिस आपको दिखाई दे रही है, सामने देखो पनीर का टुकड़ा है, आप तलवार ली और ऐसे एक्सिस के अलोंग ऐसे कट कर दिए। समझ में आया? ये दोनों ही Cutting आपको समझनी है। पहले सवाल, एक ठोस बेलन है जिसके आधार की त्रिज्या 21 है और उसकी ऊंचाई 16 है। चित्र भी मैंने अलग से बनाया मेरे प्यारे भाई, देखेगा। इसको ऊंचाई से समद्विभाजित करके दो समरूप बेलन प्राप्त किए जाते हैं। टोटल सरफेस एरिया में कितने परसेंट की वृद्धि होगी? ठीक है जी, टोटल सरफेस एरिया में कितने परसेंट की वृद्धि होगी? सबसे पहले मैंने एक बात बोली कि जब भी हम Cutting करेंगे नए सरफेस पैदा होंगे। आप मुझे बताओ सिलेंडर का टोटल सरफेस एरिया होता क्या है? सिलेंडर का टोटल सरफेस एरिया होता है मेरे प्यारे भाई टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर, यही होता है।
अब सिलेंडर की रेडियस और हाइट दी हुई है आपको, इसको बोला है इसको ऊंचाई से बाइसेक्ट करके दो आइडेंटिकल सिलेंडर बनाए जाते हैं। यानी कि किया क्या है, सिलेंडर को बीच में से काटा गया आधार के समांतर। आपने यहां पे आरी रखी और यहां पे आरी रख के आपने खटा कट कट लगा दिया मेरे दोस्तों, ये इसको आधी ऊंचाई से ऐसे काट दिया तो दो सिलेंडर बन गए, एक ऊपर एक नीचे, बिल्कुल आधा आधा हो गया मेरे प्यार भी। समझ में आया? टोटल सरफेस एरिया कितना परसेंट बढ़ा? तो यानी कि आपने सिलेंडर को जो काटा है, सिलेंडर के बेस के पैरेलल यहां पे आरी रख के ऐसे कट मारा है, कट लगाने से दो हिस्से हो गए, ऊपर नीचे। जब भी आप सिलेंडर को बेस के पैरेलल काटोगे आधार के समांतर, तो हमेशा दो सर्कल का एरिया बढ़ेगा। आधार के समांतर कट करने से, आधार के समांतर कट करने से हमेशा दो सर्कल का एरिया बढ़ता है। भाई आप ये देखो, ये हमारे पास एक बिल्कुल भला भूला जो है एक सिलेंडर था, कोई दिक्कत नहीं। अब आपने यहां पे ऐसे बीच में से कट करके दो पार्ट कर दी सिलेंडर के, बराबर बराबर समद्विभाजित कर दी। यहां पे आपने आरी रख के चला दी तो दो टुकड़े हो जाएंगे, एक ऊपर एक नीचे। तो इस कट को करने की वजह से क्या आपको नहीं लग रहा कि दो सर्कल का एरिया बढ़ गया? एक तो प्यारे भाई ये वाला सर्कल, ये पहले थोड़ा ना था, और एक ये वाला सर्कल। समझ में आया कि नहीं आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया। यानी कि एक कट करने से दो सर्कल का एरिया बढ़ता है। देखो ना, इमेजिन करो, आंख बंद करके सिलेंडर है, आंख क्या आपको तो सामने दिखाई दे रहा है, ऐसे कट करोगे दो हिस्से हो जाएंगे। ठीक है भाई, यहां पे तो बोला है कि समद्विभाजित किया गया। अगर आप सिलेंडर को यहां से भी काटते ना, कहीं से भी कट करोगे आधार के पैरेलल, कहीं से भी कट करोगे, अगर आप सिलेंडर को यहां से कट भी करोगे तो भी दो सर्कल का एरिया बढ़ेगा। बेस के पैरेलल कहीं भी कट करोगे तो हमेशा दो सर्कल का एरिया बढ़ेगा। भाई सिलेंडर के अगर बेस की रेडियस are है तो भाई एक सर्कल का एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर. आपने बेस के पैरेलल कट के तो दो सर्कल बढ़े, दो सर्कल का एरिया टू पाई आर स्क्वायर, यानी कि पहले टोटल सरफेस एरिया इतना था, अब एरिया बढ़ा कितना मेरे दोस्तों, टू पाई आर स्क्वायर बढ़ गया। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, यही तो हमको समझना था। तो आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है ना, तो नीचे लिखते हैं इनिशियल वैल्यू, ऊपर मैं ये लिखूंगा कि कट करने से एरिया बढ़ा कितना मेरे दोस्तों। ठीक है भाई, देखिए दो पाई से दो पाई कट जाएगा और एक आर से एक आर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये आएगा मेरे दोस्तों आर बटे एच प्लस आर. आप इसको डायरेक्ट भी सीधा ध्यान रख, रख सकते हैं, शॉर्टकट भी बन गया आर बटे एच प्लस आर, ये एरिया बढ़ता है।
यहां पर रेडियस कितनी बोली है 21, तो रेडियस की जगह मैं 21 रख दूंगा, ठीक है भाई। हाइट कितनी बोली है 16, तो हाइट 16 है, रेडियस 21, तो 16 प्लस 21 कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों 37, तो 21 बटे सैंतीस। अब ये आंसर पूछे मुझे परसेंटेज में, गधों वाला तरीका क्या है कि 100 से गुणा करो, परसेंटेज का साइन लगाओ, 2100 को 37 से भाग करो, आंसर आ जाएगा। और हमने पहली सवाल को पढ़ते पढ़ते देख लिया करो कि ऑप्शंस बहुत दूर दूर हैं, तो मैं एग्जैक्ट नहीं, मैं अप्रोक्स कैलकुलेशन करूंगा। बस मुझे यह देखना है कि 37 का कितना परसेंट है 21, 37 का 50% भी निकाला जाए, अरे 40 का भी 50% निकाला जाए, 40 का भी 50% करोगे क्योंकि 50% के नजदीक है तो 20 आता है, ये तो फिर भी 21 है, यानी कि आंसर 50% से ज्यादा होगा। 37 का 50% 21 जो है कितना आएगा, 18.5 आएगा, ये तो 21 है तो 50% से ज्यादा है। अब एक 50% से ज्यादा, एक 60% से ज्यादा है। अगर मैं 37 का 60% निकालूं, सुनना, सैंतीस तिया एक सौ ग्यारह होता है तो सैंतीस छिक्का होगा 222, तो 60% है तो 22.2 ऐसे होती है। 37 बहुत प्यारा नंबर है, ये तो 21 ही है, यानी कि 60% तो 22.2 आएगा, तो 21 की वैल्यू तो 60% से कम आएगी। 60% से कम एक आंसर है, 50% से ज्यादा है और 60% से कम। ये आपको सोचना था। बहुत प्यारा सवाल है, मैंने केवल आपको समझाने के लिए इतना किया। एक और सवाल है एमटीएस के पेपर का, डिट्टो इसी कंसेप्ट पे पूछा गया है। बोला है एक सिलेंडर, इसके आधार की त्रिज्या बेस की रेडियस 28 है, इसकी हाइट जो है मेरे दोस्तों 21 है, बेस की रेडियस 28 है। बोला क्या गया है, दो समान सिलेंडर प्राप्त करने के लिए इसको ऊंचाई से समद्विभाजित किया जाता है। कुल सतह क्षेत्र में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? सिलेंडर है ऐसे मेरे दोस्तों यहां पे आरी रख के घुमाया गया है जिससे कि दो समान सिलेंडर मिल जाएं। एक कट करने से दो सर्कल का एरिया बढ़ेगा, दिस प्लस दिस, ये एरिया बढ़ जाएगा एक कट करने से। आप बोलोगे हाँ जी सर बढ़ जाएगा। तो मेरे प्यारे भाई अभी मैंने शॉर्टकट बढ़ाया कि अभी मैंने आपको शॉर्टकट सिखाया, एरिया में कितना इंक्रीज होगा, आर बटे एच प्लस आर, यही होगा मेरे दोस्तों। टोटल सरफेस एरिया होता है two pi R H plus R, area बढ़ा कितना टू पाई आर स्क्वायर, नीचे इनिशियल वैल्यू लिखेंगे टोटल सरफेस एरिया के ऊपर बढ़ा, कैलकुलेशन करेंगे यही आएगा मेरे दोस्तों। रेडियस कितनी है 28 अपॉन एच प्लस आर कितना आएगा भाई, 28 में 24 जोड़ेंगे तो आ जाएगा आपका 52, 24 प्लस 28 ऐड करूंगा तो 48 प्लस 4 52। किससे डिवाइड हो जाएगा मेरे दोस्तों, आप कहोगे सर ये 4 से, चार सत्ते अट्ठाईस और मेरे दोस्तों तेरह, सात बटे तेरह। इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो देखिए 50% से ज्यादा आएगा भाई, तेह, नीचे तेरह है, तेरह परसेंटेज में कन्वर्ट करने का मतलब ये होता है कि तेरह का कितना परसेंट है 7, तेरह का 50% निकालूंगा तो साढ़े छह होता है, तो 50% से ज्यादा आंसर आएगा। 60% पहुंचेगा क्या? तेरह का 60% होता है 7.8, तेरह चिंग अठहत्तर, तो 60% से कम आएगा, ये आंसर है सी ऑप्शन। आप ऐसे भी देख सकते हैं कि एक बटे तेरह जो होता है वो अप्रोक्स 7.7% होता है, एक बटे तेरह, ये स्टैंडर्ड परसेंटेज है। सात गुना करेंगे तो उनचास प्लस फोर पॉइंट नाइन, तो 53.9% आएगा, बिल्कुल इसके नजदीक। ठीक है जी, आगे चलते हैं। अब देखेंगे सवाल मेंस के पेपर का 2017, बनाइए जल्दी, क्या उत्तर है। अ, 2017 के पेपर में Cutting के काफी सवाल आए थे। बोला है ए राइट सर्कुलर सिलेंडर है जिसकी रेडियस है 9, हाइट है 16, इस cut into 4 equal part, 4 equal part में काटा जाता है, 3 कट लगाए जाते हैं बेस के पैरेलल, बेस के पैरेलल 3 कट लगाए जाते हैं मेरे दोस्तों। What the percentage increase in total surface area? आधार के समांतर 3 कटाव द्वारा 4 बराबर भाग में काटा जाता है। इस cut into 4 equal parts by 3 cuts parallel to the base. समझिए मेरे दोस्तों, जैसे प्यारे बेटे आपके पास एक बेहतरीन सिलेंडर है इस प्रकार से, अब इस सिलेंडर को आधार के समांतर 3 कट लगाए हैं और 4 बराबर भागों में बांट दिया। बराबर भाग में ना भी बांटो, एक कट ये लगाया, एक कट ये लगाया और एक कट ये लगाया, तो 4 भाग हो जाएंगे मेरे दोस्तों। अभी 1 2 3 4, चित्र बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैंने अभी कंसेप्ट सिखाया कि एक कट लगाने से 2 सर्कल का एरिया बढ़ेगा। आपने 3 कट लगाए तो भाई 2 सर्कल का एरिया यहां पे बढ़ेगा, 2 सर्कल का एरिया यहां बढ़ेगा, 2 का यहां पे बढ़ेगा, तो टोटल 6 सर्कल का एरिया बढ़ जाएगा। अगर सिलेंडर के बेस की रेडियस are है तो एक सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, 6 सर्कल का एरिया होगा 6 पाई आर स्क्वायर मेरे दोस्तों, तो यानी कि इतना एरिया मेरे दोस्तों बढ़ जाएगा। समझ में आया? और सिलेंडर का टोटल सरफेस एरिया इनिशियली कितना था? टोटल सरफेस एरिया था इनिशियली 2 पाई आर ब्रैकेट में मेरे दोस्तों एच प्लस आर। आप बोलोगे हाँ जी सर बात समझ में आ गई, ये है टोटल सरफेस एरिया। ठीक है भाई साहब, टोटल सरफेस एरिया इतना था, इतना बढ़ जाएगा। एक कट लगाने से 2 सर्कल के एरिया, 3 कट लगाने से 6, तो 6 पाई आर स्क्वायर बढ़ जाएगा। यही पूछा है कुल पृष्ठ क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हुई। तो देखिए ये एक आर से एक आर कट जाएगा, 2 पाई से 6 पाई 3 बार चला जाएगा, तो three R upon H plus R. समझ में आया? आप बोलोगे हाँ सर। आप सीधा से देख सकते हैं कि एक कट लगाने पर अगर बेस के पैरेलल कट लगाओगे तो एक कट लगाने से इतना एरिया बढ़ता है, 3 कट लगाएं तो इतना एरिया बढ़ेगा, 4 कट लगाओगे इतना एरिया बढ़ेगा, 8 कट लगाओगे इतना एरिया बढ़ेगा मेरे दोस्तों।
एक डायरेक्ट शॉर्टकट बन गया मेरे प्यारे भाई। यहां पे रेडियस कितनी है, त्रिज्या कितनी है, 9 सेंटीमीटर, हाइट कितनी है 16 सेंटीमीटर, वैल्यू रख दो। तो आर की जगह 9 रखूंगा तो 9 तीय सत्ताईस अपॉन हाइट की जगह 16, आर की जगह 9, तो 16 प्लस 9 25 ही आया मेरे दोस्तों। अब एक बटे पच्चीस चार परसेंट होता है, सत्ताईस बटे पच्चीस है तो सत्ताईस गुणा चार परसेंट, एक बटे पच्चीस होगा चार परसेंट, तो एक सौ आठ परसेंट इस सवाल का आंसर होगा बी ऑप्शन। कर पाओगे? अब देखिए मेरे प्यारे भाई, ये सवाल नंबर 4 है, ये मेरी इमेजिनेशन है, फ्यूचर ईयर का क्वेश्चन है मेरे दोस्तों। ये सवाल अगर आपने समझ लिया मेरे दोस्त तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा। ध्यान से सुनेगा, बहुत प्यार से समझने की कोशिश करेगा आप लोग। एक सिलेंडर है जिसकी रेडियस 7 सेंटीमीटर, हाइट है इसकी 21 सेंटीमीटर का एक लंबवृत्तीय बेलन है, 4 भागों में काटा जाता है। एक कट लगाया जाता है बेलन के आधार के समांतर, दूसरा कट लगाया गया बेलन के अक्ष के साथ ऊपर से नीचे। बेलन के टोटल सरफेस एरिया में कितने परसेंट की वृद्धि होगी? भाई सिलेंडर का टोटल सरफेस एरिया जो होता है वो होता है भाई मेरे 2 पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर, ये होता है, यही है ना। अब आपने एक सिलेंडर के 4 भाग कर दिए, 4 पार्ट कर दिए मेरे दोस्तों। एक कट लगाया है सिलेंडर के बेस के पैरेलल आधार के समांतर, ये वाला बेस के पैरेलल, ये एक कट ऐसे लगाया। सिलेंडर का बेस सर्कल है ना, सर्कल के पैरेलल। तो जब आप ऐसे कट लगाओगे खचक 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 ये वाला कट, तो इस कट को लगाने से दो सर्कल का एरिया बढ़ेगा। तो ऊपर आपको ये लिखना कितना एरिया बढ़ा। जब बेस के पैरेलल कट लगाओगे तो दो सर्कल का area 2 pi are square बढ़ जाएगा। और इस कट को लगाने से दो हिस्से हो गए, एक ऊपर एक नीचे, दो सिलेंडर बन गए ऊपर नीचे। दूसरा कट लगाया गया है along the axis of cylinder from top to bottom base, यानी कि सिलेंडर की अक्ष के जो है अलोंग, यानी कि ये वाला कट लगाएगा खचैक। ये देखो सिलेंडर, सिलेंडर देखा बीच में से कट लगाया, चार टुकड़े, दो टुकड़े हो गए। ऊपर से कट लगाया मेरे दोस्तों, अब चार टुकड़े हो जाएंगे। टमाटर काट के देखो, टमाटर बीच में से कट लगाओगे चाकू से दो हो गए, ऊपर से भी ऐसे कट लगा दो टमाटर के चार टुकड़े हो जाएंगे। तो भाई बेस के पैरेलल मैं ये सब पे ध्यान नहीं दूंगा कितना टुकड़ा पुकड़ा हो रहा है, मुझे तो बस ये निकालना है कि सरफेस एरिया कितना बढ़ा। तो मैं बस इस बात पे ध्यान दूंगा कि कट लगाने से कितना एरिया बढ़ रहा है। बेस के पैरेलल कट लगाया, दो सर्कल के एरिया बढ़ गया 2 पाई आर स्क्वायर. दिक्कत होगी बच्चों को इस बात को समझने में कि सिलेंडर की अक्ष ये होती है एक्सिस, इस एक्सिस के पैरेलल कट लगाओगे तो कितना एरिया बढ़ेगा, क्या क्रिएट होगा। आंख बंद करो, आंख।
आंख बंद करो, पनीर का टुकड़ा है, ऐसे सिलेंडर की फॉर्म में ऐसे काटो एक्सिस के पैरेलल, तो एक कट लगाने से दो रेक्टेंगल का, दो आयत का एरिया बढ़ेगा। बेटे दो रेक्टेंगुलर सरफेस बनेंगे, दो आयताकार सतह पैदा होंगी। आप कहोगे सर कैसे? जैसे भाई मेरे दोस्त आपके सामने सिलेंडर दिखाई दे रहा है, आपने इस तरीके से एक्सिस के अलोंग काटा, दो फांक हो जाएंगी, एक इधर और एक इधर। मेरे दोस्तों अगर आप एक्सिस के अलोंग काटोगे तो मैंने आपको एक हिस्सा दिखाया है, क्या मेरे दोस्तों ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये रेक्टेंगल नहीं दिखाई दे रहा आपको? ये आपको रेक्टेंगल नहीं दिखाई दे रहा? रेक्टेंगल नहीं पैदा हो गया? आप देखो पनीर का टुकड़ा है, आप ऐसे एक्सिस के अलोंग काटो दो हिस्से चले जाएंगे, एक इधर एक इधर। तो मैंने आपको एक टुकड़ा दिखाया है, तो ये रेक्टेंगल नहीं क्रिएट हो गया, ये पहले तो नहीं था, ये एक्सिस के अलोंग ये कट करने से हुआ है मेरे दोस्तों। रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है? लंबाई गुणा चौड़ाई। अच्छा मेरे दोस्तों ये क्या होगा? तो आप कहोगे सर ये होगा इस सर्कल का डायमीटर टू आर है, तो सर्कल का डायमीटर होगा टू आर। भाई अगर सर्कल की रेडियस are है तो डायमीटर टू आर होगा। भाई आप कट तो तलवार से पूरा कर, पूरे डायमीटर के अलोंग करोगे ना, डायमीटर पे रख के करोगे ऐसे पूरा पूरा, हाइट के अलोंग आप तलवार चलाओगे, डायमीटर पे रख के करोगे, तो ये होगा टू आर. अच्छा इस रेक्टेंगल की ये वाली साइड क्या होगी? सिलेंडर की हाइट के बराबर। अगर सिलेंडर की हाइट एच है तो रेक्टेंगल की ये वाली साइड भी एच होगी मेरे दोस्तों। दो रेक्टेंगल बनेंगे, एक राइट साइड में एक लेफ्ट साइड में। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर आया। यही कंसेप्चुअल लॉजिक आपको समझना है यहां पर। तो भाई एक रेक्टेंगल का एरिया होगा लंबाई गुणा चौड़ाई, यानी कि टू are गुणा एच। ऐसे दो रेक्टेंगल बनेंगे, दो, तो दो रेक्टेंगल का एरिया मल्टीप्लाई बाई दो, तो ये एरिया आपका बढ़ जाएगा मेरे दोस्तों। बात समझ में आई? लॉजिकली बात समझ में आई मेरे प्यारे भाई कि दो सर्कल का एरिया बढ़ा, दो सर्कल का एरिया बेस के अलोंग कट करने से, एक्सिस के अलोंग कट करने से दो रेक्टेंगल का एरिया बढ़ेगा। रेक्टेंगल का एरिया टू आर गुणा एच, दो रेक्टेंगल का मल्टीप्लाई बाई दो। अब यहां से इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, कुछ कटता है क्या? दो आर कटता है, पाई नहीं कट पाएगा, दो आर, दो आर ऊपर नीचे से कट जाएगा, दो बार ये आर, ये दो आर मेरे दोस्तों। तो मेरे प्यारे भाई ये बचेगा यहां से pi r, pi r plus two h upon pi h plus r, pi h plus r. बात को समझे? आप बोलोगे हाँ जी सर। अब यहाँ पे जो रेडी पाई की जो वैल्यू मेरे दोस्तों क्या इस्तेमाल करेंगे, बाईस बटे सात, ये वैल्यू यहाँ पे रख देते हैं। रेडियस कितनी है यहाँ पे, सेवन, तो यहाँ पे जब मैं रखूंगा तो पाई की वैल्यू है बाईस बटे सात, रेडियस रखूंगा सेवन, तो सेवन से सेवन तो कट जाएगा, बाईस आ जाएगा, plus two h, two h कितना आएगा मेरे दोस्तों, हाइट आपकी इक्कीस है, इक्कीस दूनी बयालीस, अपॉन पाई का मतलब है बाईस बटे सात। अब एच प्लस आर कितना, एच प्लस आर है जी आपका इक्कीस सात अट्ठाईस, तो सात चौक अट्ठाईस, यानी कि आ गया नीचे बाईस चौक अट्ठासी, एट्टी एट आ गया नीचे।
ऊपर आ गया जी 22 प्लस बयालीस यानी कि 64, तो ऊपर आ गया मेरे दोस्तों ये आपका 64। बात समझ में आ गई? तो इतना एरिया आपको बढ़ गया। ये 8 से कट रहा है, अट्ठू मट्टू चौंसठ, आठ बटे ग्यारह। अब इसी आठ बटे ग्यारह को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। ऐसा नहीं शुरू से 100% को ढोते हुए आ रहे हैं, पहले सिंप्लीफाई कर लो, बाद में जो आएगा उसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर लो। मैं बात अच्छी तरीके से जानता हूं कि एक बटे ग्यारह जो होता है वो अप्रोक्स 9.09% होता है। तो आठ बटे ग्यारह होगा भी इसका 8 गुना, तो आठ नाम बहत्तर plus point zero nine seven two, seventy two point seven two percent answer आ जाएगा जी इसका सी ऑप्शन। बेहतरीन क्वेश्चन। बताओ, मुझे लगता है कि इस टाइप का कोई भी सवाल आएगा तो आप उसको अच्छी तरीके से टैकल कर पाओगे। लास्ट क्वेश्चन लेंगे मेरे प्यारे भाई, पांचवा। एक सिलेंडर की नहीं, देखो ये सवाल बहुत ज्यादा पॉपुलर है, अच्छे से आपको इसको समझना है। कई बार ये सवाल आ चुका है सीपीओ में, CGL में, सीएचएसएल में, ठीक है ना। अलग-अलग लैंग्वेज लिख के आता है, मैंने एक लैंग्वेज ली है। A cylinder of maximum volume is cut out of a solid wooden cube, ठीक है। How many solid is wasted in this process in percentage? इस प्रक्रिया में कितना ठोस बर्बाद हो गया परसेंटेज में आपको बताना है। तो मेरे दोस्तों एक ठोस लकड़ी का क्यूब है, ध्यान सुनेगा। क्यूब आप समझते हैं भाई, एक ऐसा बॉक्स जिसकी लंबाई, चौड़ाई और मोटाई तीनों बराबर हो, तीनों साइड जिसकी बराबर हो, तीनों एज, ये है मेरे दोस्तों क्यूब। इस क्यूब से मैक्सिमम साइज का एक सिलेंडर काटा जाता है। तो सिलेंडर काटने में कुछ चीज, कुछ सॉलिड वेस्ट हो जाएगा। भी पूछा कितना सॉलिड वेस्ट हो जाएगा, तो भाई क्यूब की हर एक डायमेंशन बराबर होती है। अगर मैं इससे मैक्सिमम साइज का सिलेंडर काट रहा हूं तो सिलेंडर की हाइट भी मैक्सिमम होनी चाहिए, रेडियस भी मैक्सिमम होनी चाहिए। अब जैसे क्यूब का हर एक फेस स्क्वायर होता है, अब इस स्क्वायर से मुझे मेरे दोस्तों स्क्वायर वर्ग सिलेंडर काटना है, सिलेंडर का बेस होगा सर्कल, तो सर्कल मेरे दोस्तों ऐसा होगा कि नहीं, मैक्सिमम साइज का सर्कल ही कटेगा भैया, यानी कि सिलेंडर का जो बेस होगा सर्कल वो ये वाला होगा, ये वाला। बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, बात अच्छी तरीके से क्लियर है। और सिलेंडर की जो हाइट होगी वो क्यूब की साइड के बराबर होगी, तो ये वाला सिलेंडर कटेगा मैक्सिमम साइज का। सब बच्चों को दिख रहा है? आप बोलोगे हाँ जी सर दिख रहा है। भाई मुझे तो यहां पे रेशियो लेना है, मुझे तो यहां पे क्यूब और सिलेंडर के आयतन का वॉल्यूम का रेशियो लेना है, क्यूब और सिलेंडर के वॉल्यूम का। भाई क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है? भुजा का क्यूब। सिलेंडर का वॉल्यूम निकालने के लिए रेडियस और हाइट पता करनी पड़ेगी। अच्छा इसकी जो रेडियस है क्या होगा, स्क्वायर की साइड का आधा होगा कि नहीं? तो मैं स्क्वायर की साइड को 2 मान लेता हूं। 2 ही क्यों माना कि 2 का आधा करने में आसानी रहेगी, 1। तो मैंने यहां पे इस क्यूब की जो साइड है इसको 2 मान लिया, 2।
क्यूब की साइड को दो मान लिया मेरे प्यारे भाई, तो यहां पे सिलेंडर की जो रेडियस है वन आ जाएगी। इस सिलेंडर की हाइट भी क्यूब की साइड के बराबर ही होगी टू। तो आप हमें यह बताएंगे जरा कि यहां पर क्यूब का वॉल्यूम क्या होगा, साइड का क्यूब रेशियो, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच, आर मतलब वन, वन का स्क्वायर, हाइट, हाइट कितना हो जाएगा मेरे दोस्तों यहां से दो, पाई आर स्क्वायर एच सिलेंडर के वॉल्यूम आयतन का फॉर्मूला है। ठीक है भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मेरे प्यारे भाई दो से ये एक दो काट लेंगे यहां पर, ठीक है, एक दो तो बचेगा क्या, दो का स्क्वायर चार बचेगा, चार रेशियो पाई। ये क्यूब और सिलेंडर के वॉल्यूम का रेशियो आएगा। यही पूछा है कितना परसेंट सॉलिड वेस्ट हो जाएगा, तो या तो पाई को बाईस बटे सात लिखो, बट आपको ज्यादा है तो अप्रोक्स भी करना है, ऑप्शंस दूर दूर हैं, तो भाई पाई को आप ये भी लिख सकते हैं अप्रोक्स three point one four, three point one four one six होता है, पर पाई को अप्रोक्स थ्री पॉइंट वन फोर भी लिखा जा सकता है। यानी कि क्यूब का वॉल्यूम अगर चार है तो सिलेंडर का वॉल्यूम थ्री पॉइंट वन फोर होगा। तो क्यूब से अगर मैंने सिलेंडर बनाया काट के, तो कितना भाई क्यूब का वॉल्यूम चार है, सिलेंडर का तो थ्री पॉइंट वन फोर ही निकला, तो बीच का एरिया, बीच का वॉल्यूम क्या आएगा, चार में से थ्री पॉइंट वन फोर माइनस करेंगे, पॉइंट एट सिक्स आपका वेस्ट हो गया, point eight six, four minus three point one four. Cube का वॉल्यूम था चार, परसेंटेज में कन्वर्ट करूंगा मेरे दोस्तों तो कितना आएगा ये आपका साढ़े इक्कीस परसेंट, इक्कीस चौक चौरासी, दो बटे चार पॉइंट फाइव, तो अप्रोक्स twenty one point five percent आपका सॉलिड वेस्ट हो गया। ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव के अप्रोक्स में ये वाला आंसर है, B should be the correct. ये हो गया मेरे दोस्तों। बताओ क्या था इस सवाल में, कुछ भी नहीं था, बहुत ही पॉपुलर और इंपॉर्टेंट सवाल है। एक सवाल मैं आपसे पूछता हूं मुंहजबानी, सीडीएस का क्वेश्चन, कि एक क्यूब की साइड स्मॉल ए है, एक घन की भुजा स्मॉल ए है, इससे अधिकतम साइज का मैक्सिमम आयतन का एक सिलेंडर काटा जाता है, एक बेलन काटा जाता है, बताइए बेलन का वॉल्यूम क्या होगा। आंसर स्मॉल ए की टर्म में बताना है। एक क्यूब है जिसकी साइड स्मॉल ए है, इसको इससे मैक्सिमम साइज का एक सिलेंडर काटा जाता है। पूछता हूं आपसे कि सिलेंडर का वॉल्यूम कितना होगा, स्मॉल ए की टर्म में आंसर है। इस कंसेप्ट से आप खुद कर सकते हैं मेरे प्यारे भाई, ठीक है बच्चे। तो ये थी सिलेंडर की Cutting, बेस के पैरेलल भी करवा दिया, एक्सिस के अलोंग भी कटवा कटवा दिया, सिलेंडर को भी क्यूब से कटवा दिया मेरे दोस्तों, ठीक है ना। चलिए, I hope कि आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और आपका कॉन्फिडेंस आएगा Cutting वाले सवालों में। आप चाहते हैं कि हम पूरा अर्थमेटिक और एडवांस सिस्टमेटिक वे में पढ़ें और ये कंसेप्ट हमको प्रॉपर सीक्वेंस वे में मिले, हमारी कैलकुलेशन भी इंप्रूव हो, कंसेप्ट भी इंप्रूव हो, हम प्रीवियस ईयर के सवाल की प्रैक्टिस भी करें, तो आप हमारे कैरियर एप्लीकेशन पर ये जो नए रिकॉर्डेड बैचेस अवेलेबल हैं आप इनमें इनरोल कर सकते हैं, ठीक है ना। रिकॉर्डेड क्लासेस है जो हमारे लाइव बैचेस की चलती है, अर्थमेटिक का भी और एडवांस का भी। आपको जिसकी जरूरत है आप उसी को एनरोल करें, ठीक है भाई। 2024 के लिए जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। एसएससी के लिए भी, एसएससी के हर एक exam, CGL, CPO, CHSL, MTS, even CDS के पेपर के लिए भी, स्टेट एग्जाम के लिए भी और टीचिंग के पेपर के लिए भी। कैरविल एप्लीकेशन पर आपको एक ही बार में सारे चैप्टर की सारी क्लासेस मिल जाएंगी, अवेलेबल हैं ये आज से, ठीक है भाई, बाय।